आप सभी को मेरा सादर प्रणाम प्रस्तुत पुस्तक डॉक्टर हरिश्चंद वर्माजी बारा लिखित है जिसका नाम है भारतिय इत्यास की आत्मा वेदांत प्रस्तुत पुस्तक में आदर्निय डॉक्टर हरिश्चंद वर्माजी ने अपने देश के प्रती चिंता व्यक्त करते हुए कुछ ऐसे पहलू उजागर किये हैं जिनकी बज़े से आज हमारा देश इस इस्थिती में लाचार सा खड़ा हुआ है जिसमें कितने ही धर्मों ने उस पैठ कर ली सही समय पर ईश्वर ने राज्य और सत्ता के लिए सही व्यक्तियों को चुन लिया जो प्रियासरत हैं आज भी मेरा उद्देश है आदर्णिय डॉक्टर हरिश्चंद्र वर्माजी के वो उद्गार वो शब्द वो भावनाएं आपके सामने प्रस्तुत करने का है कि उनकी सारी विचार उनकी सारी भावनाएं आप तक प्रेशित कर सकों ये अध्याय पांच है इस पुस्तक में और पेज नंबर वन पेज नंबर है वन थर्टी त्री एक सो तेतिस इसका विशह है जैसे आधुनिक काल और वेदांत अठार्वी शती के मध्य से बीस्वी शती के मध्य तक का इसमें उन्होंने ये प्रेकाश डाला है कि हमारा देश हमारे लोग कैसे दूसरी संस्क्रती और अंग्रेजों मुसल्मानों इत्यादी जो अच्छी नियत नहीं रखते थे ऐसे लोगों के शिकन्जे में कैसे फसे तो उसका इतिहास क्या था एतिहासिक पीठी का सन 1757 इश्वी में प्लासी के युद में विजय से लेकर सन 1857 के प्रेथम सवतंत्रता युद तक इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के लगबग आधे भाग पर अपना आधी पत्य जमा लिया था वेहवारिक रूप से अंग्रेज भारत के शाशक बन गए थे लेकिन सिध्धान्त रूप में वे दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह बहदुर शाहत जफर के सम्मुक कनिष्ट ही थे लाड डलहो जी ने सामराज्य विस्तार और अंग्रेजों का दबदबा बढ़ाने के उद्देश्य से गोध लेने की प्रता पर रोक लगा दी थी इसके आधार पर ब्रिटिस सरकार देशी रियायतों को हड़कती जा रही थी परिणाम सरूप सन 1857 ईश्वी में देशी रियाय सतों के राजा विस्तार वादी ब्रिटिस सत्ता के विरुद बढ़क उठे इससे पूर्व देश के विभिन शेत्रों में शोसित उत्पीलत किसानों के अनेक विध्रो हो चुके थे भारतिय सैनिक भी विदेशी सासकों की अपमान, भेदभाव और उत्पीडन की नीती से एसंतुष्ट थे आर्थिक शोषन, सामाजिक अपमान, धर्मांतरण की प्रवर्ती तथा भारतिय भाषाओं, धर्म और संस्कृती के योजना बद रूप में निरंतर आरूपन की दुष प्रियासों ने भारतिय जनता में अक्रोस और विरोध की भावनाओं को भढ़का दिया था हिंदू और मुसल्मान, व्यापारी और कारीगर, किसान और मजदूर सभी विद्रोह की दिशा में एक जुट होते चले गए 29 मार्च, 1857 ईश्वी को मेरट छावनी में मंगल पांडेय ने अपने सहयोगियों के साथ विद्रोह का विगुल बजाया उनका कोर्ट मार्शिल किया गया और 8 अप्रेल 1857 को उन्हें मौत की घाट उतार दिया गया इससे सशस्त्र विद्रोह भड़क उठा विद्रोही सैनिकों ने 10 मई को दिली पर कबजा करके भादुर शाजफर को भारत का समराट गोशित कर दिया अब विद्रोह ने एक वियापक सतंत्रता आंदोलन का रूप ग्रहन कर लिया था आंदोलन के प्रमुक करनाधार थे जहांसी की रानी लक्ष्मी बाई, फैजाबाद के मौलवी एहमद शाह, कानपुर के नाना साहब और उनके सेनापती तात्या टोपे दिल्ली, कानपुर, लखनव और बुंदेल खंड इस स्वातंत्रत्या संग्राम के प्रमुक केंद्र थे, किन्तु कुछ ही दिनों में यहे आंदोलन पूरे देश में फैल गया श्री सचीदानंद भटाचारे के मतानुसार, अंग्रेजी सत्ता को प्रारमिक प्राहारों से डावाडोल हो रही थी दीरे-दीरे सिखों, गोर्खों और दक्षिन भारत की सैनिक छावनियों से लाए गए सैनिको पर उनका पुनय अधिकार हो गया और कानपूर पर 27 जून 1857 को जहां सीकी रानी लक्ष्मी भाई युद में वीरगती को प्राप्थ मी तथा तात्या टोपे को बंदी बनाकर फासी दे दी गई बहादुर्शा जफर को बंदी बनाकर रंगून जेल में डाल दिया गया जहां 87 वर्ष की अवस्था में सन 1862 एश्वी में उनकी म्रत्य हो गई उनके दो पुत्रों और पोत्रों को करनल हडसन ने बिना किसी नायक जांच्ट के बेहरैमी से गोलियों से भून डाला इस स्वातंत्रिय संगर्श को कुचलने में अंग्रेजों ने प्रतिशोध की भावना के वशीबूत होकर भारी बरबरता से काम लिया और लाखों निर्दोश निहत्ते भारतियों को निर्ममतापूर मौत के घाट उतार दिया अधितर करांती कारियों को फांची के फंदे पर लटका दिया गया अनेक को रोड रोलरों से कुचल दिया गया तथा कितने ही व्यक्तियों को अनेक प्रकार की यातनाई देकर गोलियों से भून दिया गया इतिहास कारों की मान्यता है कि इससे पूर्व किसी भी देश से कि किसी भी संगर्स में इतनी बड़ी संख्या में लोगों को इतनी बेरे में से बली देवी पर नहीं चढ़ाया गया किन्तु बहा हुआ रक्त वियर्थ नहीं गया वह राष्ट पुरुष के प्राणों में धुआ उगलती हुई स्वतंतरता समर की अंतर ज्वाला को भीतर ही भीतर निरंतर सुलगाता रहा डॉक्टर के दामोदर ने इस प्रथम स्वतंतरता आंदोलन की असफलता के प्रमुक कारणों तथा इसके भावी प्रभाव पर प्रकाश डालतेव लिखा है देशी नरेशों और सामन्ती प्रमुकों की गद्दारी के अतिरिक्त इस सशत्र विद्रों की असफलताओं की अन्यकारण थे ऐ परियाप्त सैन्य शक्ती ऐसे नित्रत का अभाव जो सुगु संबध और केंद्री क्रत हो तथा आंतरिक फूट किन्तु 1857 ने भारत के इतिहास पर अमिट छाप छोड़ी है इसकी गाथाओं ने भारतिय जन्ता की नई पीडियों को प्रोचाहित किया है कि वे सौत अंतरिता के लिए अपना संगर्ज जारी रखें सन 1858 मेरी इश्वी में इस्ट इंडिया कंपनी का शाषन समाप्त कर दिया गया और भारत का शाषन इंगलेंड की महरानी विक्टोरिया के हाथों में आ गया यद भी महरानी विक्टोरिया ने भारते नरेशों और जन्ता के घावाँ पर मर्रम लगाने के लिए अनेक दिल बहलाने वाली गोशनाए कि किन्तू वहवारिक इस्तर पर शाषकों और शासितों के बीच की खाई उत्तरोत्तर बढ़ती ही चली गई अब विदेशी शास्तों के मुखेत तीन लक्षे थे अंग्रेजी शाषन की जड़े मजबूत करना भारत में इशाई धर्म का अधिक से अधिक प्रचार प्रसार करना तथा व्यापारिक दर्ष्टी से भारत से सस्ती दरों पर कच्चा माल लेकर उससे इंग्लेंड के कार कारकहने में तैयार किये गए सामान को भारत में उची दरों पर बेचना और मनमाना मुनाफा कमानाल το इस प्रकार अंग्रेज भारत को मुनाफा कमाने की मढदी के रूप में प्रयक्त करना चाहते थे वह भारत को अपनी साम्राज्यवादी धर्मिक और व्यापारिक आकांक्षाओं की संपूर्ति का खाड़ा बनाने के इच्छुक थे धर्मांत्रण को वे शेज दोनों देश्यों के पूर्ति का भी माध्यम बनाना चाहते हैं थे इस्ट इंडिया कंपनी के बोर्ड ओफ डारेक्टर्स के अध्यक्षिव मेंगल्स ने ब्रिटिश पार्लिया मेंटेंड में कहा था भाग्या ने इंगलेंड को हिंदुस्तान का विस्तरत सामराज जैस्वां पाहे ताकि इशा का जंडा विज्यो लास से भारत के एक छोर से दूसरे छोर तक फैराता रहे प्रतियक व्यक्ति को इस बात के लिए अपनी सारी शक्ति लगा देनी चाहिए कि समूचे भारत को इसाई बनाने के काम में उस देश में किसी तरह का विलम्ब न होने पाए धर्म प्रचार का प्रशन अंग्रेजी भाषा और शिक्षा से नहार रक्त और रंग से भारतिय दिखने वाली युवा पीड़ी अंग्रेजीत में दिक्षित होकर स्वयम को आचार विचार वेश भूशा और भाषा से अंग्रेज समझने में अपार गौरव और गर्व अनुभव करे तथा अपने धर्म संस्कृति और रास्क्रेता या आज भारत पर अंग्रेजों का सामराज्य तो समाप्त हो चुका है किन्तु मानसिक दास्ता का विचा विस्तार करने वाले अंग्रेजी के सामराज्य वाद के कठोर शिकंजे से तो भारत आज भी मुक्त नहीं है अंग्रेजी के सामराज्य वाद में तो पहले से ही कई गु कर माला माल हो रहे हैं भारत में धर्म प्रिचार के लिए इशाई मिशनरीज बहुत पहले से आ चुकी हैं सन अठारे सो एक इश्वी में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलिज की स्थापना की गई जिसमें बाइबल का हिंदी में अनुबाद करने के उद्देश्य से हिंदी विभाग की भी इस्थापना की गई एलेक्जेंडर डफ के प्रभाव से इस इंडिया कंपनी ने सन अठारा सो तेहरा इश्वी में शिक्षा के लिए अनुदान देने की व्यवस्था की डफ धर्म प्रचार का कार्या अंग्रेजी शिक्षा के माध्यम से करना चाहता था अधैं अंग्रेजी माध्यम से सिक्षा देने वाले स्कूल और कालिज खोले गए अंग्रेजी सिक्षा की उपयोगिता से में आशातीत ब्रद्धी हुई क्योंकि अंग्रेजी जानने वालों को विदेशी फर्मा फार्मो और कंपनी के प्रशाशन में ततकानोकरी मिल जात था शेश नेक्स्ट वीडियो में टॉपिक है इस्षाई मिशनरियों के हत कंडे जैहिंद